नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको davinci में प्राइमरी व्हील्स और Log के बारे में बताऊंगा। इसके अलावा davinci एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसमें आप editing, colour grading, audio production, motion graphics और vfx ये सभी एक ही सॉफ्टवेयर में आप कर सकते हैं। आज हॉलीवुड और बॉलीवुड दोनों ये सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं। अच्छी इसमें बड़ी बड़ी फीचर फिल्म की editing और colorgrading हुई है। तो चलिए आइए आज आज के टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे। davinci Resolve opening से बता देता हूँ, सिक्सटीन से। davinci open होने के बाद आपका ये एक मीडिया हब रहता है, यहाँ आप इंपोर्ट कर सकते हो फाइल, वीडियो, इमेज। दूसरा ऑप्शन अपने पास यहाँ आप नीचे देखेंगे, नीचे के बार में तो एक कट ऑप्शन रहता है कि आप अगर आपको फास्ट editing करना है या कुछ एड फिल्म का आपके पास काम है या कमर्शियल का काम है तो आप इसमें थोड़ा सा फास्ट वर्किंग कर सकते हो। तीसरा इन्होंने एडिट भी दिया हुआ है, यहाँ आप editing कर सकते हो। आप किसी भी टाइप की editing, film editing, music video, any kind of जो दूसरे सॉफ्टवेयर रहते हैं जैसे एफ सी पी हुआ, प्रीमियर प्रो हुआ, इसमें भी editing वैसी होती। प्रीमियर और davinci लगभग सिमिलर है, इनका एडिट का जो लेआउटिंग है वो भी सिमिलर है। तीसरा ऑप्शन यहाँ दिया हुआ है फ्यूज़न का। फ्यूज़न आता है कंपोजिटिंग और स्पेशल इफेक्ट और vfx के काम में। इसमें आप मोशन ग्राफिक भी आ, बना सकते हैं, थ्री डी मोशन ग्राफिक भी बना सकते हैं। पांचवा ऑप्शन आता है colorgrading का। Colorgrading में आपको मैं जैसे tools के बारे में मैंने बताया है, अभी और आगे बताऊंगा। इसमें एक और ऑप्शन दिया है इन्हें फेयर लाइट। फेयर लाइट में यहाँ पूरा ऑडियो प्रोडक्शन का आ, काम होता है, यानी आप पूरी फिल्म आपकी एडिट होने के बाद यहाँ आपको म्यूज़िक अरेंज करना है, आपको इक्वलाइज़ करना है, आपको जो भी म्यूज़िक की जो भी रिक्वायरमेंट रहती है, म्यूज़िक में जितना भी काम होता है जैसे लॉजिक प्रो पे होता है। और यहाँ से होती है फाइनल डिलीवरी यानी आउटपुट। जब आप पूरी फिल्म एडिट कर लेते हो या कमर्शियल एडिट कर लेते हो, कोई भी एनी डॉक्यूमेंट्री, शॉर्ट फिल्म, उसके बाद फाइनल आउटपुट आपको यहाँ से एक्सपोर्ट का आपको पूरा मिल जाता है। आप यूट्यूब के लिए एक्सपोर्ट कर सकते हो, आपको पूरी वीडियो की सेटिंग यहाँ दी जाती है, प्रोरेस में है, एच टू सिक्स फोर में है। तो चलिए अब मैं आता हूँ अपने वापस कलर के टॉपिक पे। कलर के टॉपिक में आज हम कलर व्हील्स में हम प्राइमरी व्हील्स की बात करेंगे। प्राइमरी व्हील्स को कुछ समझाने के लिए मैं आपको एक इमेज इंपोर्ट करता हूँ।
एड टू मीडिया पूल, ये इमेज मैंने यहाँ इंपोर्ट करी। इंपोर्ट करने के बाद मैं उसको editing की टाइमलाइन पे लेके आया। एडिट की टाइमलाइन में मुझे वो ग्रेडियंट एक इमेज मैंने इंपोर्ट करी आपको एग्जांपल बताने के लिए कि कलर व्हील्स को हम कैसे यहाँ यूज़ कर सकते हैं, यानी उस इमेज में बेसिकली क्या होता है। यहाँ मैं स्कोप आपको बताता हूँ। स्कोप में सारे स्कोप के आपको यहाँ कर्व दिखेंगे, आप कर्व भी देखिएगा। और यहाँ जो कलर व्हील्स में जो लिफ्ट, गामा, गेन और ऑफसेट, तो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। लिफ्ट जो दिया है, लिफ्ट क्या करता है कि आपकी शेडो, इमेज की जो शेडो रहती है उसको बढ़ाने का काम करता है। जैसे अगर मैं इसको, ये डार्क की तरफ जा रही है इमेज, अगर मैं कलर व्हील को लेफ्ट साइड में ड्रैग करता हूँ तो पूरी इमेज डार्क की तरफ जा रही है। और इसी को अगर मैं रिवर्स लेता हूँ, इस व्हील को मैं यूँ घुमाता हूँ तो ये आपको दिखने में आता है। आप कर्व की तरफ भी देखिएगा, कर्व कहाँ जा रहा है, ये कर्व पूरी ब्राइटनेस ओपन कर रहा है। मतलब इमेज में जहाँ शेडो है, यहाँ जो ब्लैक पार्ट है उसको वो कम करने की कोशिश करता है। और अगर आपको लगता है कि नहीं इमेज ज़्यादा ब्राइटनेस है तो उसको आप यहाँ से कम ज़्यादा आपके हिसाब से आपको क्या लगता है आप वो सेट कर सकते हो। दूसरा आता है गामा पार्ट। गामा पार्ट में target the highlight of the image. Image में जो हाईलाइट पार्ट दिखता है वो ये गामा पार्ट सेट करता है। अगर मैं गामा बढ़ाता हूँ, आप देखिएगा कर्व की तरफ भी वो अभी सेवन सेवन सिक्सटी एट के ऊपर है, मतलब हाईलाइट की तरफ जा रहा है, इमेज हाईलाइट की तरफ बढ़ी हुई है। अगर मैं इसको और बढ़ाता हूँ तो इसका ब्राइटनेस और बढ़ जाता है, इस इमेज का ब्राइटनेस और बढ़ जाता है। अगर कहीं आपको गामा में ऐसा लगता है आप जो इमेज सेट कर रहे हो या इमेज में आप करेक्शन कर रहे हो, तो आप इस गामा के थ्रू उसकी ब्राइटनेस आप कम ज़्यादा कर सकते हो। या आपको बार भी दिख रहा है, स्कोप में आप देख रहे हैं, ये मैंने गामा बढ़ाया तो ये गामा इंक्रीज हो रहा है। तीसरा आता है गेन पार्ट। गेन पार्ट से आशय हमारा ये है कि highlight highlights of the image, मतलब इमेज में जो ज़्यादा ब्राइटनेस पार्ट है वो आपको इस गेन के थ्रू आपको कंट्रोल करना है। आप कर्व की तरफ भी देखिएगा और गेन अगर मैं इसको बढ़ाता हूँ तो ये इसका ब्राइटनेस पार्ट बढ़ जाता है, मतलब हम इस इमेज को और ब्राइट मोर ब्राइट की तरफ ले जाते हैं। कहीं हाईलाइट होती है इमेज, मान लो कहीं एक लाइटिंग पार्ट में आपको बहुत हाईलाइट दिखता है। फॉर एग्जांपल अगर आप सन को ही देख लें, अगर सन की ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा है तो मैं उसको यहाँ पर उसको कम कर सकता हूँ ये जैसे गेन को अगर मैंने कम करता हूँ तो मैं इसकी ब्राइटनेस कम करता हूँ। तो highlight, target the highlight of the image. इन तीनों के बाद एक ऑफसेट यहाँ दिया हुआ है। ऑफसेट का मतलब है कि affect the entire image of uniformity, मतलब ये पूरी इमेज पे काम करता है। अगर मैं इसको इन इंक्रीज कर रहा हूँ, ये देखिए ये पूरा आप कर्व देखिए पूरा ऊपर नीचे हो रहा है कर्व, ऐसा नहीं कि कहीं से अलग जा रहा है, ये पूरी इमेज को साथ में लेके चलता है। तो ये हुआ इसका प्राइमरी व्हील्स में जो मैंने बताया, लिफ्ट, गामा, गेन और ऑफसेट। अब हम नीचे यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ कि कॉन्ट्रास्ट है, पीवीआर पॉइंट है, सेचुरेशन है, यू है और ल्यूमिक्स है। कॉन्ट्रास्ट बढ़ाना है, किसी इमेज का कॉन्ट्रास्ट बढ़ाना है तो आप ये इंक्रीज़ कर सकते हैं। ब्लैक पार्ट आपका बढ़ रहा है, आप देखिएगा उसमें ग्रेडियंट जो है वो ग्रेडियंट हट चुका है और आपको क्लियर एक विजिबिलिटी दे रही कि this is the black and this is the white. तो यहाँ से आप उसको कितना मिक्स करना है, ब्लैक में वाइट कितना मिक्स करना है, वो कॉन्ट्रास्ट के हिसाब से आप यहाँ एडजस्ट कर सकते हैं। अब ये पॉइंट दिया हुआ है, इसको पाइवट बोलते हैं, मतलब किसी पॉइंट को मुझे कॉन्ट्रास्ट कहाँ से कहाँ बढ़ाना है। जैसे अगर इसको मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देता हूँ या इतना किया तो मेरा कॉन्ट्रास्ट का लेवल थोड़ा अलग हो जाएगा। ये यानी उस पॉइंट को मैं चेंज कर सकता हूँ। आप ग्राफ में भी देख सकते हैं, इमेज में भी देख सकते हैं कि आपको आ, उसका पॉइंट मैंने चेंज किया है यहाँ से, तो वो उस हिसाब से इंक्रीज़ और डिक्रीज़ हो रहा है कॉन्ट्रास्ट। ठीक है, इसको मैं रीसेट कर देता हूँ। सेचुरेशन अभी इसमें नहीं बता पाऊँगा क्योंकि ये ब्लैक एंड वाइट इमेज है, तो इसमें आपको सेचुरेशन मालूम नहीं पड़ जाएगा। किसी भी इमेज का अगर सेचुरेशन बढ़ाना है तो आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। ह्यू में भी आप कलर बैलेंसिंग, मतलब आप आ, किसी भी रेंज में जो कलर जहाँ से स्टार्ट होता है और एंड होता है उसको आप चेंज कर सकते हैं। मतलब अगर येलो को ब्लू टोन में ले आ सकते हैं या रेड टोन में ले आ सकते हैं या मिक्स टोन में ले आ सकते हैं। तो ये हुआ प्राइमरी व्हील्स के बारे में मैंने आपको एक एग्जाम्पल्स दिए। प्राइमरी व्हील्स के बाद हम यहाँ लॉग पे आते हैं। लॉग में चार ऑप्शन दिए हुए हैं, shadow, mid tone, highlight and offset. ये मैंने स्कोप ऑलरेडी ओपन है यहाँ पर, और आप कर्व की तरफ भी देखते रहिएगा।
ये इमेज जो हमने ग्रेडियंट इमेज ली है, यहाँ ये अलग वर्क करती है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं शेडो को बढ़ा रहा हूँ, शेडो बढ़ा रहा हूँ तो ये इसमें ब्राइटनेस ये नीचे से इंक्रीज़ कर रहा है, मतलब उसका ब्लैक पार्ट कम कर रहा है। और जो अपन ने प्राइमरी में देखा था वहाँ वो बढ़ा रहा था। और ठीक इसके उल्टा अगर मैं इसको माइनस में ले जाता हूँ, ये ब्लैक पार्ट को और बढ़ा रहा है, ठीक उसके उल्टा। तो लॉग में डिफरेंट वर्क करता है और प्राइमरी में डिफरेंट वर्क करता है। दूसरा ये मिड टोन इन्होंने दिया हुआ है। मिड टोन मतलब इमेज की जो मिड टोन रहती है उस मिड टोन को आप कितना उसमें ब्राइटनेस बढ़ा सकते हो या उसका कितना ब्लैक पार्ट बढ़ा सकते हो, वो है। मिड टोन में भी मैं अगर व्हील्स को बढ़ाता हूँ, इंक्रीज़ करता हूँ, ये देखिए मिड टोन बढ़ाने पे ये इसका ब्लैक पार्ट और आगे आगे की तरफ बढ़ रहा है। कर्व भी देखिएगा आप, कर्व में कर्व का मूवमेंट भी आपको अलग दिखाएगा कि कहाँ तक वो ले रहा है इमेज में। अब इसी को मुझे सेट करना है। अगर इसका मैं पॉइंट को ही सेट करता हूँ, नीचे एक बार में देखिए यहाँ लिखा है contrast, pivot, low range, high range. अब लो रेंज हाई रेंज का मतलब ये है कि अगर मैंने इसका पॉइंट सेट कर दिया है या इसको मैंने थोड़ा सा इसका पॉइंट चेंज कर दिया है, यहाँ कर्व की तरफ देखिएगा, अभी मैंने इसका पॉइंट ये चेंज किया है और उसके बाद मैं मिड टोन बढ़ाने का काम करता हूँ, तो ये उस कर्व को ये वहाँ से बढ़ाता है या कम करता है। मतलब वहाँ से आपकी इमेज या तो ब्राइट हो रही है या डार्क हो रही है। ये लो रेंज में बता रहा है। लो रेंज को मैं रिसेट करता हूँ। अब मैं जाता हूँ हाई रेंज पे। हाई रेंज पे आप देखिए कर्व कहाँ से चल रहा है, ये कर्व और ऊपर से सेट हो रहा है। अगर इसको मैं यहाँ इस पोजीशन पे रखता हूँ, ये मिड टोन को मैंने रिसेट किया है और रेंज को मैंने बढ़ा दिया है। अब आप देखिएगा ये कर्व क्या काम करेगा। ये देखिए ये ओवरऑल पूरे रेंज को कम कर रहा है, मतलब ब्राइटनेस कम कर रहा है। मैं अगर व्हील इंक्रीज़ करता हूँ तो ये ब्राइटनेस बढ़ा देता है, और मैं अगर माइनस में लेता हूँ तो ये यह डार्क की तरफ जाता है, मतलब शेडो की तरफ जाता है। तो यहाँ से आप आपको कैसी इमेज में कहाँ क्या समस्या आती है या आप उसको कहाँ से आ, उसकी ब्राइटनेस आपको बढ़ाना है या कॉन्ट्रास्ट बढ़ाना है, तो ये मिड टोन के द्वारा यहाँ आप उसको सेट कर सकते हैं। तीसरा आता है हाईलाइट पार्ट। हाईलाइट पार्ट मतलब ये ब्राइटनेस जहाँ आप देख रहे हैं अभी, ये देखिए टॉप जहाँ ब्राइटनेस यानी आपके आगे लेफ्ट में देखेंगे जहाँ ब्राइट पार्ट है वो उस पार्ट पे ही काम कर रहा है। कर्व देखिए आप, कर्व में जो दिखा रहा है देखिए ब्राइटनेस उस ब्राइटनेस हाईलाइट को कम ज़्यादा कर रहा है। बहुत माइनर दिखेगा आपको, अभी समझ में नहीं आएगा क्योंकि ये अपने इमेज ब्लैक एंड वाइट में ली। जब आप कलर इमेज में काम करेंगे तो आपको ये एग्जैक्ट समझ में आ जाएगा। पर आप कर्व एडिटर में देख सकते हो, यानी वेव फॉर्म में आपको दिख रहा है कि कर्व जो जा रहा है ये अभी एट सिक्सटी नाइन से मैं सेवन सिक्सटी एट पे ले आ रहा हूँ, ये ये ब्राइटनेस बढ़ रही है। तो हम किसी भी इमेज के जो हाईलाइट पार्ट है, जो लग रहा है कि ये बहुत ज़्यादा है, उसको हम कम कर सकते हैं। चौथा है ऑफसेट। ऑफसेट मतलब ये पूरी इमेज आपकी डाउन, पूरी इमेज पे काम कर रहा है। ये कर्व देखिए आप, कर्व नीचे जा रहा है, ये कर्व ऊपर आ रहा है। तो किसी भी इमेज को ओवरऑल आपको ब्राइट कम कर ब्राइटनेस कम करना है, कॉन्ट्रास्ट बढ़ाना है या शेडो शेडो इंक्रीज़ करनी है तो आप यहाँ कर सकते हैं। दोस्तों आज ये मैंने आपको कलर व्हील्स के बारे में बताया। आज के लिए ये इतना ही, धन्यवाद।